हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल success manch में। चलिए मैं आपके सामने लेकर आई हूँ आज U P P C S pre दो हज़ार अठारह पेपर का पार्ट टू, जो कि answer key है। हमने कट ऑफ जो बताए हैं उस पर हमें बहुत सारे कमेंट्स मिले हैं। जिन लोगों का प्री क्लियर हो रहा है, जिनके पचासी प्लस मार्क्स हैं, वो लोग मेंस की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि एक भी दिन वेस्ट किए बिना आप लोग मेंस की तैयारी करें। कंपटीशन काफ़ी टफ होगा, पैटर्न चेंज हुआ है यूपीएससी के पैटर्न पे। यूपीपीसीएस ने इस बार पेपर डिस्क्रिप्टिव कर दिया है, ऑप्शनल नहीं आएगा पेपर, आप लोगों को रिटर्न पेपर देना पड़ेगा। इसके लिए मैं मेंस की सीरीज़ शुरू करने जा रही हूँ। जल्दी से जल्दी मैं आपको सारा अपना जो प्लान है वो शो करूँगी आप इस वीडियो पे कि हम लोग क्या क्या मेंस के लिए प्लानिंग करेंगे, क्या क्या पढ़ेंगे और क्या क्या तैयारी करेंगे। मैं पूरे सिक्स मंथ के अंदर आपको पूरी मेंस की प्रिपरेशन इसमें करवाऊंगी। तो ये मेंस की जो प्लानिंग है ये हम लोग आज शाम को या कल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चंस के क्या आंसर हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन पर इसका पहला पार्ट मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप लोग हमारे चैनल से ये इसका पहला पार्ट देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है? तो इसका दो आंसर हो रहा है, तैत्तिरीय और मैत्रायण। वैसे नब्बे परसेंट तैत्तिरीय इसका आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बावन, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो कथन है ए, भारत पर तुर्की आक्रमण सफल हुए, कारण है उत्तर भारत में राजनैतिक एकता नहीं थी। तो इनमें से क्या सही है, कूट का चयन करना है। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, कथन ए और कारण दोनों सही है। जिसने हिस्ट्री पढ़ी है मिडेबल उसको ये पता होगा कि तुर्की आक्रमण हुए थे और भारत जो है कई पार्ट्स में डिवाइड था, लोगों में राज, जो राजा थे उनमें राजनीतिक एकता नहीं थी, और ये इसकी सही व्याख्या भी करता है आर और ए की। चलिए क्वेश्चन नंबर तिरेपन, निम्नलिखित मंदिरों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका ऑप्शन होगा, इसका आंसर बी। सबसे पहले गंगेकोड चोलापुरम मंदिर, फिर उसके बाद बृहदेश्वर मंदिर, फिर महाबलीपुरम का तटीय मंदिर और फिर सप्त पैगोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी गुम्फा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? तो ये है कलिंग राजा खारवेल की। ये आप लोगों को लूसेंट में भी मिल जाएगा।
Question number fifty five, A और आर कथन और कारण दिए हुए हैं। ए दिया हुआ है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। ये सही है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। कारण दिया हुआ है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी, तो ये ये भी सही है, लेकिन इन दोनों की ये जो व्याख्या है ये नहीं करता, तो इसका आंसर होगा बी। ए कारण तथा आर दोनों सही है और आर कथन ए की व्याख्या नहीं करता। Next question, question number fifty six, निम्नलिखित में से किन स्थानों मध्यकालीन पाषाण काल के पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? तो ये मिलते हैं बागौर से, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो अदीना मस्जिद मांडू में नहीं है, question number option number A. Question number fifty eight, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इसमें सी रसखान रसिक प्रिया नहीं है। रसिक प्रिया मध्य प्रदेश के किसी कवि ने लिखी थी, इस समय नाम याद नहीं आ रहा मुझे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, निम्नलिखित घटनाओं को कालानुसार क्रम व्यवस्थित क्रम में लिखिए। तो हंटर आयोग, सैडलर आयोग, वुड का घोषणा पत्र और सार्जेंट आयोग। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले वुड का घोषणा पत्र आया था, फिर उसके बाद हंटर आयोग, फिर सैडलर आयोग, उसके बाद सार्जेंट योजना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित नेताओं में किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की? तो अभिनव भारत विनायक दामोदर सावरकर। सिक्सटी वन, इसमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो अहोम अठारह सौ पंद्रह में नहीं हुआ था। सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो जोग जलप्रपात, जिसको गरसोप्पा भी बोलते हैं, जो कि शरावती नदी पे बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, वनस्पति जलवायु का सही सूचक है। तो इस किसे किसने कहा था कथन? तो ये कोपेन ने कहा था। निम्नलिखित देशों में किसे पंपा घास का मैदान स्थित है? तो पंपा जो हिंदी मीडियम में पंपास भी बोलते हैं, जो कि अर्जेंटीना में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, सुमेलित इनमें से कौन सा नहीं है? तो गिब्सन रेगिस्तान जो है वो ब्राजील में नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, coffee उत्पादक देशों को ये क्रम में लगाना है हमें। तो इसमें सबसे पहले सबसे ज़्यादा कॉफ़ी ब्राज़ील में होती है, उसके बाद वियतनाम में, उसके बाद कोलंबिया में, उसके बाद इंडोनेशिया में, मतलब कि ऑप्शन नंबर बी सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, Suez नहर के बन जाने से यूरोप के मध्य समुद्री दूरी में कितनी कमी आई है? तो सात हज़ार किलोमीटर। ये भी आपको लूशन में मिल जाएगा।
ये मौसम मुख्यालय को क्रम से लगाना है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले कोलकाता में, फिर शिमला में, फिर पुणे में और अब नई दिल्ली में। अब इसमें काली मिट्टी के बारे में बताया गया है, फैक्ट्स दिए गए हैं, इनमें से कौन सा सही नहीं है ये बताना है हमें। तो काली मिट्टी के बारे में सही, इसे रेगुन मिट्टी भी कहा जाता है। ये अनिवार्य केप्स के अनुसार ये अनिवार्य रूप से परिपक्व मिट्टी होती है। ये नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है। आपको पता है कि काली मिट्टी के बारे में पढ़ा होगा तो ये चिपचिपी होती है और ये हिमालयी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो ये ऑप्शन गलत है क्योंकि ये ढक्कन के क्षेत्रों में पाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि ये नीचे पाई जाती है महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के एरिया में। बहुत ही इजी क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा सीमा रेखा है किसकी? भारत और चीन के बीच की, ऑप्शन नंबर ए। पक्षी के पंजे की आकृति वाला डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो मिसिसिपी नदी बनाती है पक्षी के पंजों वाला delta. Question number seventy two, जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि निम्न में से किसका परिणाम है? प्राकृतिक वृद्धि बोला है इन्होंने, तो प्राकृतिक वृद्धि अशोधित जन्म दर, अशोधित मृत्यु दर दोनों के फॉर्मूले को यूज करके निकाली जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। मानव विकास सूचकांक सर्वप्रथम किस विकसित किया गया था? यू एन डी पी द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। चौहत्तर, ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम ऑल नोज मनरेगा कार्यक्रम। निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है? आय की विषमता को मापा जाता है। लूसेंट का क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित राज्यों में से कौन आर्थिक दृष्टि से सबसे ऊपर लेकिन लिंगानुपात में सबसे नीचे है? अगर आपको लिंगानुपात में सबसे नीचे पता चल जाएगा तो आ, सबसे ऊपर की आपको जरूरत भी नहीं है, सबको पता है लिंगानुपात में सबसे नीचे Haryana. Next question, question number seventy seven, निम्नलिखित करों में कौन सा ग्राम पंचायत द्वारा लगाया जाता है? बिक्री कर और भू राजस्व कर तो नहीं लगाया जाता है। स्थानीय मेलों पर क्या कर या उपयुक्त में से कोई नहीं, तो जब भी ऐसा उपयुक्त में से कोई नहीं के चांसेस बहुत कम होते हैं, तो स्थानीय मेलों पर कर। निम्नलिखित में निम्नलिखित पांच वर्षों वर्षों योजनाओं में किसका मुख्य उद्देश्य समपोषणीय विकास था? सस्टेनेबल ग्रोथ किसका था? तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य ध्येय था sustainable growth. Seventy nine, smart city विकास कार्यक्रम में विकास के लिए केंद्र सरकार द्वारा नहीं चुना गया है किसे? इनमें से गाजियाबाद को नहीं चुना गया, ऑप्शन सी। राष्ट्रीय परिवार सर्वेक्षण उन्नीस सौ पंद्रह सोलह के अनुसार वर्तमान में भारत की कुल प्रजनन दर क्या है? वर्तमान में भारत की प्रजनन दर है टू पॉइंट थ्री थ्री, तो two point three three almost two point two के करीब है, टू पॉइंट फोर के करीब नहीं होगा ये, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए।
Two point two. Next question, question number eighty one, Bharat में नगरीय क्षेत्रों में बी पी एल परिवारों की पहचान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी समिति गठन की गई थी? तो ये की गई थी तेंदुलकर समिति। India state of forest report दो हज़ार सत्रह के अनुसार देश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत वनों के अंतर्गत है? तो यह twenty one point five four percent. Question number eighty three, बाघ परियोजना कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी नाइनटीन सेवेंटी थ्री में। ऑप्शन दिया है सेवेंटी टू, तो इस यही आंसर होना चाहिए, वैसे ये क्वेश्चन गलत है। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में शुरू की गई थी। निम्नलिखित में कौन मानव जनित जीवोप का एक उदाहरण है? तो मानव जनित, मानव फसली भूमि का ही जनक है, तो फसली भूमि इसका करेक्ट आंसर है। कौन सा जानवर बिना पानी पिए लंबी अवधि तक जीवित रह सकता है? तो कंगारू चूहा अगर पूरी लाइफ में भी पानी ना पिए तो वो जीवित रह सकता है। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity किस शहर में है? तो ये स्थित है जामनगर में। डाचीगामा राष्ट्रीय उद्यान जो कि कश्मीर में है, किससे संबंधित है? तो इसका हंगुल है कश्मीरी स्टैग। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है बाईस मई को। मृदा से संबंधित इडेफिक, ऑप्शन ए। ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता, सर्वाधिक सांद्रता तो स्ट्रेटोस्फीयर में मिलती है और ट्रोपोस्फीयर में भी इसके कुछ अंश पाए जाते हैं, लेकिन सर्वाधिक पूछा है तो आंसर सी होगा इसका, स्ट्रेटोस्फीयर। वैश्विक ऊष्मन के फलस्वरूप निम्नलिखित में से किसकी बारंबारता प्रचंडता बढ़ रही है? तो चक्रवात की, तूफान की, बवंडर की और सभी की, तो इसमें होगा सभी की प्रचंडता बढ़ रही है। कौन स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है? तो ये है वनस्पति बाग। सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया में से क्या पैदा करती है? तो ये पैदा करती है fluorides, option D. Norman Borlaug को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो नॉर्मन बोरलॉग को वो ग्रीन रेवोल्यूशन का जनक भी माना जाता है वर्ल्ड में, तो इसको लोग लोगों ने देख के कृषि पर आंसर लगाया होगा, लेकिन इन्हें शांति के लिए पुरस्कार दिया गया था। कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं है? तो अभी एक क्वेश्चन आया था ओजोन परत स्ट्रेटोस्फीयर उसका आंसर था, तो यहाँ पे ओजोन परत ट्रोपोस्फीयर दिया हुआ है, तो यही गलत होगा इसमें। अगर किसी ने कॉमन सेंस लगाया होगा तो ये क्वेश्चन इसे कर सकता है। छियानवे, कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है? तो इसमें सिमलीपाल मध्य प्रदेश में नहीं है, उड़ीसा में है, ऑप्शन नंबर डी।
सत्तानवे, निम्नलिखित में से किसे जे वी नर्लिकर के अनुसार अब तक का विज्ञान नहीं माना गया है? तो ज्योतिष को विज्ञान नहीं माना गया है। विल्हेम रॉन्टजन ने किसका आविष्कार किया? तो एक्सरे मशीन का आविष्कार विल्हेम रॉन्टजन ने किया। निन्यानवे, डी एन ए की द्विकुंडलित संरचना किसके द्वारा की गई थी? तो वॉटसन और क्रिक के द्वारा। निम्नलिखित में विद्युत चुंबकीय विकिरणों में किसकी ऊर्जा सबसे अधिक होती है? तो एक्स किरण की सब ऊर्जा सबसे अधिक होती है। तो यही खत्म होते हैं आज हमारा पार्ट टू। पार्ट थ्री भी मैं जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूंगी और उसके बाद हम तैयारी करेंगे मेंस की, मेंस की प्रिपरेशन करेंगे। और जिनके कट ऑफ मार्क्स के अंदर आ रहे हैं वो तो तैयारी शुरू कर दे, जिनके नहीं आ रहे हैं वो भी मेंस की तैयारी शुरू करो, क्योंकि मेंस का पेपर अगर हम तैयार कर लेते हैं तो प्री अपने आप निकल सकता है, बस कुछ फैक्ट्स रटने की ज़रूरत होगी। और हमें तो हम मेंस का प्रिपरेशन करेंगे, मेंस के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, इसके बारे में वीडियो जल्द से जल्द लाऊंगी। कौन से बुक्स प्रेफर करें और बुक्स ना भी करें तो मैं आपको इतना कोर्स करा दूंगी कि आप मेंस बहुत अच्छे से लिख पाएंगे। मेंस के लिए करंट अफेयर्स की बहुत बड़ी भूमिका होती है। करंट अफेयर्स मेंस में अगर डालते हैं तो हमें औरों से बहुत अच्छे नंबर मिल सकते हैं। तो मेंस में करंट अफेयर्स डालने के लिए हमारी सीरीज़ करंट अफेयर्स को देखना ना भूलिए, जिसमें हमने डिस बहुत डिटेल्स में करंट अफेयर को डिस्कस किया है, जो कि आप मेंस में लिखेंगे। और इस बार का मेंस पिछले मेंस से बहुत अलग होगा, जो बच्चे सीरियस होंगे वही निकाल सकते हैं, क्योंकि ये यूपीएससी पैटर्न पे हो चुका है पेपर, डिस्क्रिप्टिव पेपर हो चुका है। तो आप लोगों को लिखने की प्रैक्टिस होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने थॉट को इवेल्युएट करना आना चाहिए। सोच सब लेते हैं, लिख सब नहीं पाते हैं। तो इसीलिए आप लोग हमारी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और हमारे मेंस की सीरीज़ को ज्वाइन कीजिए। हम जल्द से जल्द बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए मेंस के लिए लेकर आएंगे विथ स्ट्रेटजी। तो thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।